चाचा चौधरी और जेल का पंची जेल के बहर गश्ट करता सिपाही कैदी लोटन बड़ा चालाख है मुझे होश्यारी से पहरा देना चाहिए अंदर कैदी लोटन भागने की योजना बना रहा है देवार उची है, मैं नहीं फान सकता ये पत्थर काम आएंगे कैदी लोटन पत्थर लाकर वहां रखना शुरू करता है अब ये काफी उचे हो गए है लोटन उन पत्थरों पचड़कर दिवार फान जाता है और वहां से नौ दो ग्यारा हो जाता है अब मुझे कोई नहीं पकर सकता उधर जेल के अंदर अंदर से आवाज आई है लगता है कोई गड़बढ है अंदर घुसते ही सिपाही चौक जाता है अरे चालाक लोटन चक्मा दे कर भाग गया अब क्या होगा उधर लोटन काफी दूर निकल गया अरे साबू ये तेरे हाथ में क्या है रोकेट इसको साहरा देने के लिए बोतन नहीं मिल रही फिकर ना करो मैं रोकेट को थामता हूँ लोटन रोकेट को थाम लेता है लो अब तुम आग लगाओ साबू पलिते में आग लगाता है और रोकेट लोटन को लिए हवा में उड़ जाता है ओहा और हवा में उड़ता हुआ रोकेट लोटन को लिए सीधा जेल के अंदर गिरता है सत्यानाश ये तो मैं वापज जेल में ही आगे रहा चाचा चौधरी और साबू साबू कहां से आ रहे हो एक भागे हुए कैदी को वापज जेल भेज कर चाचा जी अच्छा तुम्हें कैसे पता चला कि वा आदमी कैदी है उसके लिबास से साबू